Hey guys, welcome. तो python tutorial के इस चौथे वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हमने पिछले वीडियो में जाना कि वेरिएबल क्या होते हैं एवं इनको कैसे क्रिएट करते हैं और इसमें वैल्यू कैसे असाइन करते हैं। और इस वीडियो में हम जानेंगे data types क्या होते हैं एवं यह कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डेटा टाइप programming में बहुत ही एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जो एक हम वेरिएबल जो क्रिएट करते हैं उसमें जो किसी भी प्रकार का हम वैल्यू असाइन करते हैं, जैसे हमने कोई टेक्स्ट असाइन किया है तो वह क्या है, एक प्रकार का डेटा है। और वह किस टाइप का डेटा है, यदि हमने टेक्स्ट असाइन किया है तो वह एक कैरेक्टर टाइप का डेटा है जो क्या python में स्ट्रिंग कहलाता है। और जैसे यदि हमने कोई वेरिएबल क्रिएट किया नंबर नाम का और उसमें हमने क्या 34 असाइन किया तो यह क्या है, एक प्रकार का इंटीजर टाइप का डेटा है। इसी प्रकार हमने एक n2 नाम का वेरिएबल लिया है जिसमें 34.232 डेटा क्या स्टोर किया है, जो क्या है एक प्रकार का फ्लोट डेटा टाइप है, फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स। और dn नाम का हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया है जिसमें क्या कॉम्प्लेक्स टाइप का डेटा है। और यदि हमें टाइप किसी का टाइप पता करना है तो उस समय हम क्या टाइप पता करने के लिए लिखेंगे प्रिंट और वहाँ लिखेंगे टाइप, टाइप के बाद लिखेंगे वेरिएबल का नेम। तो हमें यह क्या रिटर्न करेगा कि वह इस n1 नाम के वेरिएबल में किस टाइप का डेटा स्टोर है। और इसको हम रन करेंगे तो हमें यह क्या रिटर्न करेगा कि उस वेरिएबल में कौन से टाइप का डेटा स्टोर है। जैसे कि n1 में कौन से टाइप का डेटा स्टोर है, यहाँ पर आ रहा है स्ट्रिंग। यदि हम इस फाइल को रन करेंगे तो हमें यह रिटर्न करेगा या प्रिंट करेगा किस टाइप का डेटा स्टोर है और n number नाम के वेरिएबल में किस टाइप का डेटा स्टोर है। और हम इसको रन करेंगे तो यहाँ आ रहा है क्या स्ट्रिंग, जो कि पहला आउटपुट है स्ट्रिंग। जो n name है ना एक वेरिएबल जिसमें भूपेंद्र स्टोर है, यह क्या है एक प्रकार का स्ट्रिंग है। यहाँ कोई भी यदि अपन इस टेक्स्ट नंबर नाम के वेरिएबल में कोई भी हम टेक्स्ट लिखेंगे तो वह क्या होगा, एक स्ट्रिंग टाइप का डेटा होगा।
और यदि हम उसमें नंबर स्टोर करेंगे तो वह एक इंटीजर टाइप का डेटा होगा। यदि हम पॉइंट में करेंगे स्टोर तो वहाँ क्या फ्लोटिंग पॉइंट होगा, जो कि हमें क्या फ्लोट रिटर्न करेगा। जैसे कि यदि n1 num1 नाम की वेरिएबल में 34 स्टोर है तो यह हमें क्या रिटर्न कर रहा है, integer. Integer means int, integer को यहाँ शॉर्ट में लिखा गया है इंट। और जो कि n2 है इसका टाइप पता करने के लिए हम लिखेंगे प्रिंट और टाइप में हम यहाँ पास कर देंगे n2। तो यह हमें n2 का डेटा टाइप बता देगा कि n2 में किस प्रकार का डेटा स्टोर है। और इसको रन करते हैं और यहाँ आ रहा है फ्लोट, इसमें क्या फ्लोट टाइप का डेटा स्टोर है किसमें, n2 में। और इसी प्रकार dn नाम की वेरिएबल में हमें टाइप जानने के लिए यहाँ लिखेंगे टाइप और यहाँ लिखेंगे वेरिएबल का नेम जो कि है dn। तो यह हमें आउटपुट देगा कि इसमें कॉम्प्लेक्स डेटा स्टोर किया गया है। यह हमें रिटर्न करेगा कि इसमें कॉम्प्लेक्स डेटा स्टोर किया गया है। और इसी प्रकार होते हैं लिस्ट और टपल्स। लिस्ट और टपल्स ये क्या सीक्वेंस टाइप होते हैं डेटा के। लिस्ट और टपल्स, लिस्ट यदि हमें लिस्ट क्रिएट करना है तो हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो क्या है सीक्वेंस में देते हैं, जैसे एप्पल, बनाना और कैरी। यह क्या है, एक प्रकार की लिस्ट है जो कि है एक डेटा टाइप है python में। और इसका टाइप पता करने के लिए हम लिखेंगे प्रिंट और टाइप lx, तो हमें इसका टाइप पता चल जाएगा जो कि होगा लिस्ट। यह एक प्रकार का लिस्ट डेटा टाइप है। और जो है अगला है सीक्वेंस टाइप में टपल्स। टपल भी एक प्रकार का डेटा टाइप है। यदि हमें टपल क्रिएट करना है तो हम पैरेंथेसिस के डबल पैरेंथेसिस के अंदर और डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे एप्पल, बनाना और कैरी। तो यह क्या है, एक टपल है। और इस टपल का टाइप जान, यह टपल है और हमें यह जानने के लिए कि यह टपल है कि नहीं तो हम लिखेंगे प्रिंट और टाइप txt। तो हमें इससे पता चल जाएगा कि यह tx नाम का वेरिएबल है, उसमें किस प्रकार का डेटा स्टोर है। तो हमें यह रिटर्न कर देगा क्या, टपल। जो tx नाम का वेरिएबल है उसमें टपल data types स्टोर किया गया है। और एक और हुआ जो है मैपिंग टाइप। मैपिंग टाइप में आता है डिक्शनरी।
डिक्शनरी एक क्या है, डेटा टाइप है। और डिक्शनरी क्रिएट करने के लिए हम एक वेरिएबल लेंगे जो होगा dx, और कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर जो की और वैल्यू पेयर में, की वैल्यू पेयर में जो डेटा स्टोर होता है वो डिक्शनरी डेटा टाइप कहलाता है। और इसका पता करने के लिए हम प्रिंट करेंगे प्रिंट टाइप और यहाँ वेरिएबल का नेम होगा dx, और इसको हम रन करेंगे तो यह हमें रिटर्न करेगा कि यह क्या है, डिक्शनरी टाइप का डेटा स्टोर है dx नाम के वेरिएबल में। और अगला टाइप है सेट। सेट भी एक प्रकार का डेटा टाइप है python में। सेट में क्या है, हम कोई भी वैल्यू स्टोर करते हैं जैसे कि अभी की थी। अगला डेटा टाइप है सेट डेटा टाइप। इसमें हम सेट क्रिएट करने के लिए एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे जो हो गया sx is equal to curly brackets के अंदर हम कुछ वर्ड्स देंगे डबल कोट्स के अंदर, तो यह होगा सेट। और यदि सेट का हमें sx का टाइप पता करना है तो हम लिखेंगे प्रिंट और टाइप ऑफ sx, तो यह हमें क्या पता चल जाएगा कि sx नाम की वेरिएबल में कौन सा डेटा स्टोर है। और इसको हम रन करेंगे तो हमें यह रिटर्न करेगा कि सेट नाम का उसमें datatypes स्टोर है। और अगला डेटा टाइप है बूलियन। बूलियन को बूल नाम के कीवर्ड द्वारा प्रेजेंट करते हैं। और क्या है बूलियन, 0 और 1। यदि कोई भी हमें कंडीशन चेक करनी है तो यदि कंडीशन ट्रू होगी तो हमें रिटर्न होगा ट्रू, यदि कंडीशन सही है तो होगा हमें रिटर्न ट्रू, और फॉल्स है तो रिटर्न होगा फॉल्स। अब जैसे कि हमें इसका टाइप पता करना है तो हम प्रिंट टाइप और टाइप ऑफ एक्स, यानी एक्स नाम के वेरिएबल में किस टाइप का डेटा स्टोर है, तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ बूलियन नाम का डेटा टाइप स्टोर है, कौन से एक्स वेरिएबल में स्टोर है। अब जानते हैं कि python में नंबर्स को हम कितने प्रकार से लिख सकते हैं। python में यदि जो न्यूमेरिक डेटा टाइप है उसमें हम तीन प्रकार से डेटा को लिख सकते हैं, वो भी नंबर के फॉर्म में, जैसे कि इंटीजर, फ्लोट और कॉम्प्लेक्स। इस तीन प्रकार के datatypes होते हैं जो कि है numeric data type, integer, float और कॉम्प्लेक्स।
और यदि हमारे पास जो एक x variable है, यदि हम इसमें कोई भी नंबर असाइन कर दें तो वो एक इंटीजर टाइप का डेटा होगा, जिसको हमें प्राप्त पता करने के लिए लिखना होगा प्रिंट टाइप ऑफ x। तो यह हमें रिटर्न कर देगा कि इसमें कौन सा डेटा स्टोर है। तो यह हमें रिटर्न करेगा क्या कि इसमें इंटीजर टाइप का डेटा स्टोर है। और यह जो y में वैल्यू स्टोर है यानी 2.8, और यदि आप फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स कुछ भी ले सकते हैं तो यह क्या होगा, एक फ्लोटिंग पॉइंट नंबर होगा, जो कि हमें यदि हम रन करेंगे तो रिटर्न करेगा कि इसमें क्या फ्लोट नाम का डेटा स्टोर है, फ्लोट डेटा टाइप। और यदि हम z क्या है 1j लिखा ना, वो क्या है कॉम्प्लेक्स डेटा टाइप है, न्यूमेरिक डेटा टाइप है कॉम्प्लेक्स 1j। तो इसको हम टाइप पता करने के लिए प्रिंट टाइप ऑफ z। और यदि हम इस फाइल को रन करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा कि x का जो टाइप है वो भी पता चल जाएगा और जो y का है और z का है। और इसको हम रन करेंगे तो हमें यह तीनों प्राप्त हो जाएंगे, जो कि x में होगा इंटीजर इंट, और y में है फ्लोट, और z में है कॉम्प्लेक्स। अब जानते हैं कि python में डेटा के टाइप को कैसे चेंज किया जाता है। जैसे कि हमारे पास तीन वेरिएबल हैं, x में वैल्यू स्टोर है 1 एवं y में वैल्यू स्टोर है 3.2 एंड z में वैल्यू स्टोर है 2। तो जो x में वैल्यू स्टोर है वो तो एक इंटीजर ही है, उसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और जो y में वैल्यू स्टोर है वो क्या है, फ्लोट है। यदि हमें फ्लोट को इंटीजर में चेंज करना है तो हम लिखेंगे इंट या हम लिखेंगे इंट और यहाँ पर क्या पास कर देंगे y। तो y क्या है, एक इंटीजर में क्या है चेंज हो गया है। और इसका टाइप पता करने के लिए हम टाइप पता कर लेते हैं और यहाँ हमें पता चल जाएगा कि यह क्या है, एक फ्लोट से इंटीजर टाइप के डेटा में चेंज हो गया है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर इंट लिख कर आ रहा है। यदि हमें कोई इंटीजर है तो इसको तो चेंज करने की अभी ज़रूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हम अभी जो डेटा टाइप है वो कोई भी और से इंटीजर में ही चेंज कर रहे हैं। जैसे कि ये है z, z में क्या है, एक स्ट्रिंग डेटा टाइप है, इसको हम इंटीजर में चेंज करेंगे। तो सबसे पहले इसका टाइप पता कर लेते हैं, जैसे कि प्रिंट टाइप ऑफ z, तो हमें यह रिटर्न करेगा कि यह एक स्ट्रिंग है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्ट्रिंग आ रहा है। और इसका हमें यदि हमें यदि हमें इसको इंटीजर में चेंज करना है तो लिखेंगे z is equal to int और यहाँ पास कर देंगे <clears throat> z। और यहाँ पर अब यदि हम रन करेंगे तो हमें क्या इंटीजर ही प्राप्त होगा, जो कि चेंज हो चुका है। क्या है, यदि हमें कोई भी डेटा टाइप है, जैसे कि फ्लोट डेटा टाइप है a is equal to 3.34.2, तो यह क्या है, फ्लोटिंग पॉइंट है। और इसको हमें इंटीजर में चेंज करने के लिए लिखना होगा a is equal to int और यहाँ पर पास करना होगा वेरिएबल नेम जो कि है a। तो यह क्या है, एक फ्लोटिंग पॉइंट नंबर से इंटीजर टाइप में चेंज हो गया है। इसका हम टाइप पता कर लेंगे, प्रिंट टाइप ऑफ a। तो यह हमें रिटर्न करेगा कि इसमें क्या है, एक इंटीजर टाइप का डेटा है जो कि फ्लोट से क्या हो गया है, इंटीजर हो गया है। और अब हम करते हैं इंटीजर से इंटीजर टू फ्लोट, इंटीजर से फ्लोट में हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। अब जैसे यदि हमारे पास 34 दिया है और इसको हमें फ्लोट में चेंज करना है तो हमें यहाँ लिखेंगे a is equal to float और इसमें हम वेरिएबल पास कर देंगे जो कि है a। तो यह क्या है, एक फ्लोट में चेंज हो गया है। और यदि हम इसको प्रिंट करेंगे तो हमें यह इसका टाइप बता देगा, जैसे कि यहाँ आ रहा है टाइप क्या, फ्लोट। और यदि इसको हम प्रिंट कराना चाहते हैं तो हम प्रिंट भी करा सकते हैं और यह हमें रिटर्न करेगा 34.0 जो कि एक फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है। तो इस प्रकार हम डेटा के टाइप को चेंज कर सकते हैं। अब जानते हैं कि इंटीजर या फ्लोट से स्ट्रिंग में हम कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे कि एक वेरिएबल है ab जिसमें वैल्यू स्टोर है 34 और इसको हम क्या स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम लिखेंगे ab is equal to str और यहाँ पर वेरिएबल नेम पास कर देंगे। तो यह क्या हो जाएगा, एक स्ट्रिंग में चेंज हो जाएगा। और इसका टाइप पता कर लेते हैं अब, जो कि होगा स्ट्रिंग, और इसको रन करेंगे तो यह क्या एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा, आप देख सकते हैं। और इसी प्रकार एक AC नाम का वेरिएबल है जिसमें हम 23 एंड 4.23.45 इस एक AC नाम का वेरिएबल है जो कि क्या है, एक AC नाम का वेरिएबल है जिसमें 3.45 एक फ्लोटिंग पॉइंट नंबर स्टोर है और इसको हम यदि स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है तो वेरिएबल नेम और इसके बाद is equal to str और यहाँ स्ट्रिंग का AC नाम का एक वेरिएबल है जिसमें वैल्यू स्टोर है 23.45 और इसको हमें स्ट्रिंग में चेंज करना है तो हम AC is equal to str और इसके अंदर हम क्या वेरिएबल नेम पास कर देंगे तो यह एक स्ट्रिंग में चेंज हो जाएगा और इसका टाइप पता कर लेंगे, प्रिंट टाइप ऑफ AC, तो यह हमें क्या एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा। यहाँ पर दो बार स्ट्रिंग आ रहा है, एक ऊपर वाले के लिए जो हमने इंटीजर को स्ट्रिंग में चेंज किया था और एक नीचे वाले के लिए जो कि फ्लोट को हमने इंटीजर में चेंज किया था।